वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को ऑल कर लें ताकि सबसे पहले वीडियो डलते आप देख सकें। जब वीर अमर महाजन को पंच मारता है तो अमर महा महाजन नीचे गिर जाते हैं, तभी वहाँ श्रेया महाजन आ जाती हैं तो वह वीर के ऊपर चिल्लाने लगती है। इसके बाद में श्रेया महाजन वीर से बोलती है कि तुम ये क्या कर रहे हो, और वह अपने पिता अमर महाजन को उठाने लगती हैं। तभी अमर महाजन बोलते हैं, हम तो केवल ब्लैक एंड वाइट बॉक्सिंग खेल रहे हैं, चिंता मत करो। अमर महाजन खड़े होकर वीर से बोलता है कि तुम्हें ब्लैक एंड वाइट बॉक्सिंग की अच्छी समझ है, तुमने ये कैसे किया। तभी वीर अमर महाजन से बोलता है कि मैं केवल अपनी बॉक्सिंग की स्किल को छिपा रहा हूँ, मैं ऐसा करने में अच्छा हूँ। वीर अमर महाजन को बताता है कि ब्लैक एंड वाइट बॉक्सिंग है जो सब सच और झूठ का बीच का पर्दा है और इसमें मांसपेशियों के संकुचन और स्पीडन को दिखाया जाता है। केवल मैं उन लोगों को अपनी मांसपेशियों के बारे में नहीं देखने देता हूँ, बस यही मेरी ताकत का राज है। अमर महाजन वीर के कंधे पर हाथ रखकर उसे बोलता है कि तुम इसके बारे में जितना ज़्यादा जानते हो ना उसे उतना मुझे बताओ। तभी वीर बोलता है कि हमारी ट्रेनिंग का क्या। फिर अमर महाजन बोलता है कि उसकी चिंता मत करो, तुम कुछ ट्रेनिंग चीज़ें छोड़ सकते हो। इसके बाद में अमर महाजन वीर को बोलता है कि ये चिंता मत करो, मैं तुम्हें आखिरी में कुछ ट्रिक्स दे दूंगा जिसे तुम आसानी से खेल सकते हो। तभी वीर बोलता है कि हाँ ये अच्छा होगा। इधर श्रेया महाजन अमर महाजन का इस तरह का व्यवहार देखकर पीछे से चिल्लाती हुई और गुस्से में अमर महाजन से बोलती है कि यह नियमों के अनुसार नहीं है। तभी अमर महाजन पीछे से बोलते हैं, तुम नियमों को भूल जाओ और जाकर अपना काम करो, क्या तुम्हें और काम नहीं है, वैसे भी जाओ, ठीक है, और हमें छोड़ दो। तभी श्रेया महाजन सोचते हैं कि क्या मेरे पिता को बहलाना फुसलाना इतना आसान है, उसने इतना जल्दी कैसे किया है, वीर तुमने ये कैसे किया। दबी आवाज़ में वीर से इस प्रकार वह श्रेया महाजन कहती हैं। इसके बाद में हमें दस दिन बाद का सीन देखते हैं जहाँ पर श्रेया महाजन वीर को बताती हैं कि हम लीग मैचों में तीर तीरंदाजी में शामिल होने वाले हैं, इसीलिए तुम्हें डेली प्रैक्टिस करनी होगी और तुम उसमें शामिल होने वाले हो आर्ची टूर्नामेंट में, ठीक है ना। इसके बाद में वीर श्रेया महाजन से बोलते हैं कि क्या आप मुझे बता सकते हो यह लीग मैच कब से स्टार्ट होंगे। तभी वह मन में सोचता है कि एक दो अगर मैं मिशन कर लेता हूँ तो अवनी को अच्छा लगेगा। तभी श्रेया महाजन वीर को बताती है कि यह सेमेस्टर एग्जाम के आखिरी में होने वाले हैं ये सभी लीग में। तो वीर बोलते हैं अच्छा तो ऐसा है, कोई बात नहीं, देख लेंगे। जब वीर श्रेया महाजन के ऑफिस में था तो उसका फ़ोन वाइब्रेट करता है और वह बाहर आकर अपने फ़ोन को चेक करता है तो उसे पता चलता है कि तानिया ने उसे कॉल किया था और फिर उसे वो मैसेज भी छोड़ा था। तो उसे वह जब मैसेज को चेक करता है तो उसे पता चलता है कि तानिया ने कुछ एक सीक्रेट रैंक का एक एलियन मिला है जो उसे मारने के लिए ऑफ़र कर रही है। इसके अगले दिन हम कुछ घाटियों को देखते हैं जहां पर वीर और तानिया वहां पर उस एलियन को मारने के लिए आई हुई थी। जब तानिया और वीर साथ साथ चल रहे थे तो वीर तानिया से बोलते हैं कि तुम तो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग हो ना, ये ऐसा कौन सा एलियन है जो जिसे तुम नहीं मार पाई हो, तुम्हारे पास तो बहुत सारे काम करने वाले हैं, तुम्हें इसने मारने में इतनी परेशानी नहीं होनी चाहिए। फिर तानिया वीर को बताते हैं कि जहाँ तक मुझे पता है जो एलियन है ना इसे हम खा नहीं सकते हैं और यह सीक्रेट लेवल का एलियन है।
तानिया वीर को बताती है कि वह जो एलियन है उसका पूरा शरीर चट्टान जैसा है और वह बहुत ही ज़्यादा कठोर है और उसके पूरे शरीर पर चट्टान का कवच बना हुआ है और उसके पास एक हथियार भी है। वीर बोलता है कि यार इस तरीके का एलियन तो बहुत ज़्यादा मुश्किल है ना, तुमने उसे कैसे खोजा? तभी तानिया उसे कहते हैं ये इसीलिए तो मैं तुम्हें अपने साथ लेके आई हूँ। तानिया वहाँ दलदल के पास आने के बाद में वीर से बोलती कि देखो वह वहाँ रहा और वह वीर उस एलियन को देखते हैं जो दलदल के बीच में बिल्कुल ही पुतले की तरह खड़ा हुआ था। तानिया वीर को बताती हैं कि उसके पास जो हथौड़ा है ना, उससे उसने मेरे दो साथियों को बहुत ही बुरी तरीके से मारा, जिसमें से एक की मृत्यु तो हाथियों आती ऑन the spot हो गई थी, दूसरा बहुत ज़्यादा घायल हो गया है। वीर उस एलियन को देखकर सोचता है कि अगर कोई इस दलदल में गिर गया तो वह इसके अंदर ही दफन हो जाएगा, इसके लिए तो मुझे एक उड़ने वाली डेविल सोल चाहिए जो भी सीक्रेट रैंक की हो। तानिया अपनी डेविल सोल तीर को बुलाती हुई वीर से बोलती है कि मैं अपने साथ सीक्रेट लेवल के पंख तो लेकर नहीं आई हूँ, लेकिन इस तीर से तुम उसे घायल कर सकते हो क्योंकि तुम्हारे आर्चर स्किल बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। इसके बाद में वीर अपने डेविल सोल पंखों को बुला लेता है और तानिया से मना कर देते कि मुझे इस तीर की कोई आवश्यकता नहीं है, मैं इसे अपने तरीके से मार दूंगा। तभी वीर उससे तानिया से बोलता है कि इसकी डेविल सोल का तुम क्या करोगी? तानिया वीर से बोलती है कि उसकी डेविल सोल और उसकी जो हैमर है वो मेरा होगा और बाकी चीज़ जो भी आप चाहो वो मैं तुम्हें देने के लिए तैयार हूँ, बिल्कुल भी सौदेबाजी नहीं करूँगी। वीर वहाँ से जाता हुआ तानिया से बोलता है कि आप बस ये चिंता करो कि आप इसे मुझे किस तरीके से भुगतान करोगी और आज रात का भोजन आपकी तरफ से। जब वीर अपने पंखों के साथ उड़ रहा था तो वो सोच रहा था कि यार मैं तो बहुत ही ज़्यादा धीमा हूँ, अगर मुझे उसने महसूस कर लिया तो मेरे तो खैर नहीं, लेकिन मैं उसके पास पहुंचना चाहता हूँ। इस तरीके से वीर अपने मन में सोच रहा था। वीर को जिस बात का डर था वह एलियन को पता चल जाता है कि उसके टेरिटरी में कोई है। जब वह एलियन वीर को नोटिस कर लेता है तो वीर सोचता है कि यार इसका तो अनुभव बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, इसने मुझे इतनी जल्दी नोटिस कर लिया। जब वीर ये सब सोच ही रहा था वह एलियन उछलकर वीर के ऊपर हमला करने के लिए आ जाता है। वीर उसके हमले को डोज कर जाता है और उससे बच जाता है और उसकी डेविल सोल कवच को बुला लेता है चींटी वाले को, और वह एलियन बहुत ही जल्दी जल्दी से वीर के ऊपर हमला करता है, लेकिन वीर लगातार उसके हमलों को डोज करता जाता है, जिससे वह एलियन बहुत ही ज़्यादा गुस्से में आ जाता है। तानिया वीर की फाइट को देखकर सोचती है कि वीर की फिटनेस अभी इतनी नहीं हुई, केवल सीक्रेट लेवल की फिटनेस पर पहुंचने वाले ही इस एलियन के साथ फाइट कर सकते हैं, अगर वो मर गया तो मैं तो उदासी के मारे मर ही जाऊंगी। तानिया वीर को चिल्लाती हुई बोलती है कि तुम वापस आ जाओ, मैं तुम्हें कवर दे रही हूँ, जल्दी से वापस आ जाओ, मैं तुम्हें मरते हुए नहीं देख सकती। वीर तानिया पर चिल्लाता हुआ बोलता है कि तुम वहाँ पर खड़े रहकर देखो, बस मैं इसे अपने तरीके से निपट लूंगा, ठीक है ना। जब वीर दलदल में गिरने वाला था तो वह अपने पैरों के नीचे से एक ए, कुछ येलो कलर की रोशनी आती है तो वहाँ पर हम देखते हैं कि पथरीला किला वहाँ पर आ जाता है। वीर उसके ऊपर खड़ा था। वीर उसकी तरफ़ स्पीड में जाता हुआ सोचता है, अब आएगा मज़ा, अब होगी असली फाइट। इसके बाद में वीर बहुत ही तेज़ी गति से उसकी तरफ़ जा रहा था और वो एलियन वीर के ऊपर हमला करने के लिए बिल्कुल तैयार था। और वीर सोचता है कि मुझे अपनी सारी शक्ति को इकट्ठा कर कर एक ही हमले में इसे मारना होगा, तो जल्दी से जल्दी इसे करते हैं। इसके बाद में वीर उस पथरीले कीड़े से कूदकर उस एलियन की तरफ़ आ जाता है और यह बहुत ही जल्दी हो गया था, जिससे वह वीर उस एलियन के सिर को धड़ से अलग कर देता है। और यह देखकर तानिया बिल्कुल ही चौंक जाती है, उसके मुंह से सिर्फ क्या ही निकलता है। और वीर उस एलियन को नीचे गिरने से पहले उसका हथौड़ा उठा लेता है और तानिया की तरफ आने लगता है। और जैसे ही वह एलियन नीचे गिरता है उसके चारों तरफ एक खड्डा सा बन जाता है। वीर उस हथौड़े को अपने साथ लेकर आ जाता है। और इसके बाद में तानिया के पास वीर उस हथौड़े को लेकर इस जो बहुत ही ज़्यादा भारी था उसके सामने जाकर फर्क देता है और तानिया से बोलता है, इतनी वजन के साथ इसे कोई भी आसानी से काम नहीं ले सकता है, यह हथौड़ा केवल कुछ मिलियंस का ही बिकेगा, ये ज़्यादा भारी है। इसके बाद में तानिया वीर से बोलती कि तुम मेरा सम्मान करते हो ना, तो अब तुम बताओ कि तुम्हें क्या डेविल सोल मिली है, जल्दी से बताओ वीर, मेरे सभी साथी मेरा सम्मान करते, तुम भी बताओ।